फिर तो भयानक अस्त्रों की तरफ तथा अग्नि, वायु और पत्थरों की बड़ी भारी वर्षा होने लगी, जो रोंगटे खड़े कर देने वाली थी। उस मायामयी वर्षा ने युद्ध में मुझे बड़ी पीड़ा दी। नमस्कार। अगर आप किसी कारणवश मुझे सब्सक्राइब नहीं कर सकते तो लाइक अवश्य कीजिएगा। अर्जुन का पाताल में प्रवेश और निवात कवचों के साथ युद्ध आरंभ। अर्जुन बोले, राजन, तदनंतर मार्ग में जहां जहां महर्षियों के मुख से अपनी स्तुति सुनते हुए मैंने जल के स्वामी समुद्र के पास पहुंचकर उसका निरीक्षण किया। वह देखने में अत्यंत भयंकर था। उसका पानी कभी घटता बढ़ता नहीं था। उसमें फैन से मिली हुई पहाड़ों के समान ऊंची ऊंची लहरें उठकर नृत्य करती सी दिखाई दे रही थी। वे कभी इधर उधर फैल जाती थी और कभी आपस में टकरा जाती थी। वहां सब ओर रत्नों से भरी हुई हजारों नावें चल रही थी, जो आकाश में विचरते हुए विमानों की सी शोभा पाती थी तथा तिमिंगल, तिमितिमिंगल, कछुए और मगर पानी में डूबे हुए पर्वतों के समान दृष्टिगोचर होते थे। सहस्त्रों शंख सब ओर जल में निमग्न थे। एक विशेष प्रकार के मत्स्य का नाम तिमी है, जो उसे निगल जाता है। उस महात्म्य को तिमिंगल कहते हैं। जो तिमिंगल को भी निगल जाता है, वह महा महामत्स्य का नाम तिमि तिमिंगल है। जैसे रात में झीने बादलों के आवरण से सहस्त्रों तारे चमकते दिखाई देते हैं, उसी प्रकार समुद्र के जल में स्थित हजारों रत्न समूह तैरते हुए से प्रतीत होते हैं। औरों की तो बात ही क्या है, वहां भयानक वायु भी पथ भ्रांत की भांति भटकने लगती है। वायु का यह चक्कर काटना अद्भुत सा प्रतीत हो रहा था। इस प्रकार अत्यंत वेगशाली जलराशि महासागर को देखकर उसके पास ही मैंने दानवों से भरा हुआ वह दैत्य नगर भी देखा। रथ संचालन में कुशल सारथी मातली तुरंत वहां पहुंचकर पाताल में उतरे तथा रथ पर सावधानी से बैठकर आगे बढ़े। उन्होंने रथ की गड़गड़ाहट से सबको भयभीत करते हुए उस दैत्यपुर की ओर धावा किया। आकाश में होने वाले मेघ गर्जन के समान उस रथ का शब्द सुनकर दानव लोग मुझे देवराज इंद्र समझकर भय से अत्यंत व्याकुल हो उठे। सभी मन ही मन घबरा गए। सभी अपने हाथों में धनुष बाण, तलवार, शूल, फरसा, गदा और मूसल आदि अस्त्र शस्त्र लेकर खड़े हो गए।
दानवों के मन में आतंक छा गया था, इसलिए उन्होंने नगर की रक्षा का प्रबंध करके सारे द्वार बंद कर दिए। नगर के बाहर कोई भी दिखाई नहीं देता था। पृथ्वी में उतरकर निम्न स्थल में गए हुए रथ के चक्के को दृढ़तापूर्वक पकड़कर ऊंचा किया गया। तब मैंने बड़ी भयंकर ध्वनि करने वाले देवदत्त नामक शंख को हाथ में लेकर अत्यंत प्रसन्न हो धीरे से उसे बजाया। वह शंखनाद स्वर्गलोक से टकराकर प्रतिध्वनि उत्पन्न करने लगा। उसकी आवाज सुनकर बड़े बड़े प्राणी भी भयभीत हो इधर उधर छिप गए। भारत, तदनंतर Nivatkavach नामक सभी दैत्य आभूषणों से विभूषित हो भांति भांति के कवच धारण किए, हाथों में विस्तृत आयुध लिए, लोहे के बने हुए बड़े बड़े शूल, गदा, मूसल, पाटिश, करवाल, रथ चक्र, शतघनी, भुषुंडी तथा रत्न जटित विचित्र खड़ग आदि लेकर सहस्त्रों की संख्या में नगर से बाहर आए। भरत श्रेष्ठ, उस समय मातली ने बहुत सोच विचार कर समतल प्रदेश में रथ जाने योग्य मार्गों पर अपने उन घोड़ों को हाँका। उनके हाँकने पर उन शीघ्रगामी अश्वों की चाल इतनी तेज हो गई कि मुझे उस समय कुछ भी दिखाई नहीं देता था। यह एक अद्भुत बात थी। तदनंतर उन दानवों ने वहां भीषण स्वर और विकराल आकृति वाले विभिन्न प्रकार के सहस्त्रों बाजे जोर जोर से बजाने आरंभ किए। वाद्यों की उस तुमल ध्वनि से सहसा समुद्र के लाखों बड़े बड़े पर्वताकार मत्स्य मृत्यु को प्राप्त हुए और उनके मृत शरीर पानी के ऊपर तैरने लगे। तत्पश्चात उन सब दानवों ने सैकड़ों और हजारों तीखे बाणों की वर्षा करते हुए बड़े वेग से मुझ पर आक्रमण किया। भारत, तब उन दानवों का और मेरा महाभयंकर तुमुल संग्राम आरंभ हो गया, जो निवात कवचों के लिए विनाशकारी सिद्ध हुआ। उस समय बहुत से देवर्षि तथा अन्य महर्षि एवं ब्रह्मर्षि और सिद्धगण उस महायुद्ध में देखने के लिए आए। वे सब के सब मेरी विजय चाहते थे। अतः उन्होंने जैसे तारकामय संग्राम के अवसर पर इंद्र की स्तुति की थी, उसी प्रकार अनुकूल एवं मधुर वचनों द्वारा मेरा भी स्तवन किया। भारत, तदनंतर सारे Nivatkavach संगठित हो हाथों में अस्त्र शस्त्र लिए युद्ध भूमि में वेगपूर्वक मेरे ऊपर टूट पड़े। उन महारथी दानवों ने मेरे रथ का मार्ग रोककर भीषण गर्जना करते हुए मुझे सब ओर से घेर लिया और मुझ पर बाणों की वर्षा आरंभ कर दी। फिर कुछ अन्य महापराक्रमी दानव शूल और पटिश आदि हाथों में लिए मेरे सामने आए और मुझ पर शूल तथा भुषुंडियों का प्रहार करने लगे।
दानवों द्वारा की गई वह शूलों की बड़ी भारी वर्षा निरंतर मेरे रथ पर होने लगी। उसके साथ ही गदा और शक्तियों का भी प्रहार हो रहा था। कुछ दूसरे Nivatkavach हाथों में तीखे अस्त्र शस्त्र लिए उस युद्ध में मैदान में मेरी ओर दौड़ रहे थे। वे प्रहार करने में कुशल थे। उनकी आकृति बड़ी भयंकर थी और देखने में वे कालरूप जान पड़ते थे। तब मैंने उनमें से एक एक को युद्ध में गांडीव धनुष से छूटे हुए सीधे जाने वाले विविध प्रकार के दस दस वेगवान बाणों द्वारा बींध डाला। मेरे छोड़े हुए बाण पत्थर पर तेज किए हुए थे। उनकी मार खाकर सभी दानव युद्ध भूमि से भाग गए। तब मातली उस रथ के घोड़ों को तुरंत ही तीव्र वेग से हाँकने लगा। सारथी से प्रेरित होकर वे अश्व नाना प्रकार की चालें दिखाते हुए वायु के समान वेग से चलने लगे। मातली ने उन्हें अच्छी तरह वश में कर रखा था। उन सबने वहां दिति के पुत्रों को रौंद डाला। अर्जुन के उस विशाल रथ में दस हजार घोड़े जुते हुए थे, तो भी मातली उन्हें इस प्रकार वश में कर रखा था कि वे अल्पसंख्यक अश्वों की भांति शांत भाव से विचरते थे। उन घोड़ों के पैरों को मार पड़ने से, रथ के पहिए की घड़घड़ाहट होने से तथा मेरे बाणों की चोट खाने से सैकड़ों दैत्य मृत्यु को प्राप्त हुए। इसी प्रकार वहां दूसरे बहुत से असुर हाथ में धनुष बाण लिए प्राण रहित हो गए थे और उनके सारथी भी मारे गए थे। उस दशा में सारथी शून्य घोड़े उनके निर्जीव शरीर को खींचे लिए जाते थे। तब वे समस्त दानव सारी दिशाओं और विदिशाओं को रोककर भांति भांति के अस्त्र शस्त्रों द्वारा मुझ पर घातक प्रहार करने लगे। इससे मेरे मन में बड़ी ईर्ष्या हुई। उस समय मैंने मातली की अत्यंत अद्भुत शक्ति देखी। उन्होंने वैसे वेगशाली अश्वों को बिना किसी प्रयास के ही वश में कर लिया। राजन, तब मैंने उस रणभूमि में अस्त्र शस्त्रधारी सैकड़ों तथा सहस्त्रों असुरों को विचित्र एवं शीघ्रगामी बाणों द्वारा मार गिराया। शत्रुदमन नरेश, इस प्रकार पूर्ण प्रयत्न पूर्वक युद्ध में विचरते हुए मेरे ऊपर इंद्र सारथी वीरवर मातली बड़े प्रसन्न हुए। मेरे उन घोड़ों तथा उस दिव्य रथ से कुचल जाने के कारण भी कितने ही दानव मारे गए और बहुत से युद्ध छोड़कर भाग खड़े हुए। निवात कवचों ने संग्राम में हम लोगों से होड़ सी लगा रखी थी। मैं बाणों के आघात से पीड़ित था, तो भी उन्होंने बड़ी भारी बाण वर्षा करके मेरी प्रगति को रोकने की चेष्टा की। तब मैंने अद्भुत और शीघ्रगामी बाणों को ब्रह्मास्त्र से अभिमंत्रित करके चलाया और उनके द्वारा शीघ्र ही सैकड़ों तथा हजारों दानवों का संहार करने लगा।
तदनंतर मेरे बाणों से पीड़ित होकर वे महारथी दैत्य क्रोध से आग बबूला उठे और एक साथ संगठित हो खड्ग, शूल तथा बाणों की वर्षा द्वारा मुझे घायल करने लगे। भारत, यह देख मैंने देवराज इंद्र के परम प्रिय माधव नामक प्रचंड तेजस्वी अस्त्र का आश्रय लिया। तब उस अस्त्र के प्रभाव से मैंने दैत्यों के चलाए हुए सहस्त्रों खड्ग, त्रिशूल और तोमरों के सौ सौ टुकड़े कर डाले। तत्पश्चात उन दानवों के समस्त अस्त्र शस्त्रों का उच्छेद करके मैंने रोषवश उन सबको भी दस दस बाणों से घायल करके प्रतिशोध लिया। उस समय मेरे गांडीव धनुष से बड़े बड़े बाण उस युद्ध में इस प्रकार छूटते थे मानो वृक्ष से झुंड के झुंड भौरे उड़ चले हों। मातली ने मेरे इस कार्य की बड़ी प्रशंसा की। तदनंतर उन दानवों के बाण मेरे ऊपर जोर जोर से गिरने लगे। मातली उनकी उन बाण वर्षा की भी सराहना करने लगा। फिर मैंने अपने बाणों द्वारा शत्रुओं के उन सब बाणों को छिन्न भिन्न कर दिया। इस प्रकार मार खाते और मरते रहने पर भी निवातकवचों ने पुनः भारी बाण वर्षा के द्वारा मुझे सब ओर से घेर लिया। तब मैंने अस्त्र विनाशक अस्त्रों द्वारा उनकी बाण वर्षा के वेग को शांत करके अत्यंत शीघ्रगामी एवं प्रज्वलित बाणों द्वारा सहस्त्रों दैत्यों को घायल कर दिया। उनके कटे हुए अंग उसी प्रकार रक्त की धारा बहाते थे जैसे वर्षा ऋतु में वृष्टि के जल से भीगे हुए पर्वतों के शिखर जल की धारा बहाते हैं। मेरे बाणों का स्पर्श इंद्र के वज्र के समान था। वे बड़े वेग से छूटते और सीधे जाकर शत्रु को अपना निशाना बनाते थे। उनकी चोट खाकर वे समस्त दानव भय से व्याकुल हो उठे। उन दैत्यों के शरीर के सौ सौ टुकड़े हो गए थे। उनके अस्त्र शस्त्र कट गए और उत्साह नष्ट हो गया। ऐसी अवस्था में निवातकवचों ने मेरे साथ माया युद्ध आरंभ कर दिया। अर्जुन बोले, महाराज, तदनंतर चारों ओर से पत्थरों की बड़ी भारी वर्षा हो गई। वृक्षों के बराबर ऊंचे शिलाखंड रणभूमि में गिरने लगे। इससे मुझे बड़ी पीड़ा हुई। तब मैंने महेंद्रास्त्र से अभिमंत्रित वज्रतुल्य वेगवान बाणों द्वारा उस महासमर में गिरने वाले समस्त शिलाखंडों को चूर चूर कर दिया। पत्थरों की वर्षा के चूर्ण होते ही सब ओर आग प्रकट हो गई। फिर तो वहां आग की चिंगारियों के समूह की भांति पत्थर का चूर्ण पड़ने लगा। तदनंतर मेरे बाणों से वह पत्थरों की वर्षा शांत होने पर बेहतर जल वृष्टि आरंभ हो गई।
मेरे पास ही सर्पों के समान मोटी जल धाराएं गिरने, आकाश से प्रचंड शक्तिशालिनी सहस्त्रों धाराएं बरसने लगी, जिन्होंने न केवल आकाश को ही अपितु संपूर्ण दिशाओं और उपदिशाओं को भी सब ओर से ढक लिया। धाराओं की वर्षा हवा के झकोरों और दैत्यों की गर्जना से कुछ भी जान नहीं पड़ता था। स्वर्ग से लेकर पृथ्वी तक एक सूत्र में आबद्ध सी होकर पृथ्वी पर सब ओर जल की धाराएं लगातार गिर रही थी, जिन्होंने वहां मुझे मुंह में डाल दिया था। तब मैंने वहां देवराज इंद्र के द्वारा प्राप्त हुए दिव्य विशोषणास्त्र का प्रयोग किया, जो अत्यंत तेजस्वी और भयंकर था। उससे वर्षा का वह सारा जल सूख गया। भारत, जब मैंने पत्थरों की वर्षा शांत कर दी और पानी की वर्षा को भी सोख लिया, तब दानव लोग मुझ पर मायामय अग्नि और वायु का प्रयोग करने लगे। फिर तो मैंने वारुणास्त्र से वह सारी आग बुझा दी और महान शैलास्त्र का प्रयोग करके मायामय वायु का वेग कुंठित कर दिया। भारत, उस माया का निवारण हो जाने पर वे रणोन्मत्त दानव एक ही समय अनेक प्रकार की माया का प्रयोग करने लगे। फिर तो भयानक अस्त्रों की तरफ तथा अग्नि, वायु और पत्थरों की बड़ी भारी वर्षा होने लगी, जो रोंगटे खड़े कर देने वाली थी। उस मायामयी वर्षा ने युद्ध में मुझे बड़ी पीड़ा दी। तदनंतर चारों ओर महाभयानक अंधकार छा गया। घोर एवं दुस्सह तिमिर राशि से संपूर्ण लोकों के आच्छादित हो जाने पर मेरे रथ के घोड़े युद्ध से विमुख हो गए और मातली भी लड़खड़ाने लगे। उनके हाथ से घोड़ों की लगाम और चाबुक धरती पर गिर पड़े। वे भयभीत होकर बार बार मुझसे पूछने लगे, भरत श्रेष्ठ अर्जुन, तुम कहाँ हो? मातली के बेसुध होने पर मेरे मन में भी अत्यंत भय समा गया। तब सुध-बुध खोए हुए मातली ने मुझ भयभीत योद्धा से इस प्रकार कहा, निष्पाप कुंती कुमार, प्राचीन काल में अमृत की प्राप्ति के लिए देवताओं और दैत्यों में अत्यंत घोर संग्राम हुआ था, जिसे मैंने अपनी आंखों देखा था। शंबरासुर के वध के समय भी अत्यंत भयानक युद्ध हुआ था। उसमें भी मैंने देवराज इंद्र के सारथी का कार्य संभाला था। इसी प्रकार वृत्रासुर के वध के समय भी मैंने ही घोड़ों की बागडोर हाथ में ली थी। विरोचन कुमार बलि का अत्यंत भयंकर महासंग्राम भी मेरा देखा हुआ है। वे बड़े बड़े भयानक युद्ध मैंने देखे हैं, उनके भाग लिया है, परंतु पांडुनंदन आज से पहले कभी भी इस प्रकार अचेत नहीं हुआ था। जान पड़ता है विधाता ने आज समस्त प्रजा का संहार निश्चित किया है। अवश्य ऐसा ही है। जगत के संहार के अतिरिक्त अन्य समय में ऐसे भयानक युद्ध का होना संभव नहीं है।
मातली का ये वचन सुनकर मैंने स्वयं ही अपने आप को संभाला और दानवों के उस महान महाबल का निवारण करते हुए भयभीत मातली से कहा, सूत, आप डरे मत, स्थिरतापूर्वक रथ पर बैठे रहें और देखें मेरी इन भुजाओं में कितना बल है, मेरे गांडीव धनुष तथा अस्त्रों का कैसा प्रभाव है। आज मैं अपने अस्त्रों की माया से इन दानवों की इस भयंकर माया तथा घोर अंधकार का विनाश किए देता हूं। नरेश्वर, ऐसा कहकर मैंने देवताओं के हित के लिए अस्त्र संबंधिनी माया की सृष्टि की, जो समस्त प्राणियों को मोह में डालने वाली है। उससे असुरों की वे सारी मायाएं नष्ट हो गई। तब उन अमित तेजस्वी दानव राजाओं ने पुनः नाना प्रकार की मायाएं प्रकट की। इससे कभी तो प्रकाश छा जाता था, कभी सब कुछ अंधकार में विलीन हो जाता था, कभी संपूर्ण जगत अदृश्य हो जाता, कभी जल में डूब जाता। तदनंतर प्रकाश होने पर मातली ने घोड़ों को वश में करके अपने श्रेष्ठ रथ के द्वारा उस रोमांचकारी संग्राम में विचरना आरंभ किया। तब भयानक Nivatkavach चारों ओर से मेरे ऊपर टूट पड़े। उस समय मैंने अवसर देख देख कर उन सबको यमलोक भेज दिया। वह युद्ध निवात कवचों के लिए विनाशकारी था। अब युद्ध हो ही रहा था कि सहसा सारे दानव अंतर्ध्यान माया से छिप गए। अतः मैं किसी को देख ना सका। राजन, इस प्रकार अदृश्य रहकर ही वे दैत्य माया द्वारा युद्ध करने लगे तथा मैं भी अपने अस्त्रों की अदृश्य शक्ति के द्वारा ही उनका सामना करने लगा। मेरे गांडीव धनुष से छूटे हुए बाण विधिवत प्रयुक्त दिव्यास्त्रों से प्रेरित हो जहां जहां वे दैत्य थे वहीं जाकर उनके सिर काटने लगे। जब मैं इस प्रकार युद्ध क्षेत्र में उनका संहार करने लगा, तब वे Nivatkavach दानव अपनी माया को समेटकर सहसा नगर में घुस गए। दैत्यों के भाग जाने से जब यहाँ सब कुछ स्पष्ट दिखाई देने लगा, तब मैंने देखा लाखों दानव वहां मृत पड़े हैं। उनके अस्त्र शस्त्र और आभूषण भी पिसकर चूर्ण हो गए हैं। दानवों के शरीर और कवचों के सौ सौ टुकड़े दिखाई देते थे। वहां दैत्यों की इतनी मृत देहें पड़ी थी कि घोड़ों के लिए एक के बाद दूसरा पैर रखने के लिए कोई स्थान नहीं रहा था। अतः वे अंतरिक्षचारी अश्व वहां से सहसा उछलकर आकाश में खड़े हो गए। तदनंतर निवात कवचों ने अदृश्य रूप से ही आक्रमण किया और केवल आकाश को आच्छादित करके पत्थरों की वर्षा आरंभ कर दी। भरतनंदन, कुछ भयंकर दानवों ने जो पृथ्वी के भीतर घुस गए थे, मेरे घोड़ों के पैर तथा रथ के पहिए पकड़ लिए। इस प्रकार युद्ध करते समय मेरे हरे रंग के घोड़ों तथा रथ को पकड़कर उन दानवों ने रथ सहित मेरे ऊपर सब ओर से शिलाखंड द्वारा प्रहार आरंभ किया।
नीचे पर्वतों के ढेर लग गए थे और ऊपर से नई नई शिलाएं मेरे ऊपर गिर रही थी। इससे वह प्रदेश जहां हम लोग उपस्थित थे एक गुफा के समान जान पड़ता था। एक ओर तो मैं शिलाखंडों से आच्छादित हो रहा था, दूसरी ओर मेरे घोड़े पकड़ लिए जाने से रथ की गति कुंठित हो गई थी। इस विवशता की दशा में मुझे बड़ी पीड़ा होने लगी, जिसे मातली ने जान लिया। इस प्रकार मुझे भयभीत हुआ देख मातली ने कहा, अर्जुन, अर्जुन, तुम डरो मत, इस समय वज्रास्त्र का प्रयोग करो। महाराज, मातली का यह वचन सुनकर मैंने देवराज के परम प्रिय तथा भयंकर अस्त्र वज्र का प्रयोग किया। अविचल स्थान का आश्रय ले गांडीव धनुष को वज्रास्त्र से अभिमंत्रित करके मैंने लोहे के तीखे बाण छोड़े, जिनका स्पर्श वज्र के समान कठोर था। तदनंतर वज्रास्त्र से प्रेरित हुए वे वज्र स्वरूप बाण पूर्वोक्त सारी मायाओं तथा Nivatkavach दानवों के भीतर घुस गए। फिर तो वज्र के वेग से मारे गए वे पर्वताकार दानव एक दूसरे का आलिंगन करते हुए धाराशायी हो गए। पृथ्वी के भीतर घुसकर जिन दानवों ने मेरे रथ के घोड़ों को पकड़ रखा था, उनके शरीर में भी घुसकर मेरे बाणों ने उन सबको यमलोक भेज दिया। वहां मरकर गिरे हुए पर्वताकार Nivatkavach इधर उधर बिखरे हुए पर्वतों के समान जान पड़ते थे। वहां का सारा प्रदेश उनकी मृत देहों से पट गया था। उस समय के युद्ध में ना तो घोड़ों की कोई हानि पहुंची, ना रथ का ही कोई सामान टूटा, ना मातली को ही चोट लगी और ना मेरे शरीर में ही कोई आघात दिखाई दिया। यह एक अद्भुत सी बात थी। तब मातली ने हंसते हुए मुझसे कहा, अर्जुन, तुम में तो पराक्रम दिखाई देता है, वह देवताओं में भी नहीं है। उन असुर समूहों के मारे जाने पर उनकी सारी स्त्रियां उस नगर में जोर जोर से करुण क्रंदन करने लगी, मानो शरद काल में सारस पक्षी बोल रहे हों। तब मैं मातली के साथ रथ की घरघराहट से निवात कवचों की स्त्रियों को भयभीत करता हुआ उस दैत्य नगर में गया। मोर के समान सुंदर उन दस हजार घोड़ों को तथा सूर्य के समान तेजस्वी उस रथ को देख के झुंड की झुंड दानव स्त्रियां इधर उधर भाग चली। उन डरी हुई निशाचरियों के आभूषणों के द्वारा उत्पन्न हुए शब्द पर्वतों पर पड़ती हुई शिलाओं के समान जान पड़ते थे। तत्पश्चात वे भयभीत हुई दैत्य नारियां अपने अपने घरों में चली गईं। उनके महल सोने के बने हुए थे और अनेक प्रकार के रत्नों से उनकी विचित्र शोभा होती थी।
वह उत्तम एवं अद्भुत नगर देवपुरी से भी श्रेष्ठ दिखाई देता था। तब उसे देखकर मैंने मातली से पूछा, सारथे, देवता लोग ऐसे नगर में क्यों नहीं बसते? ये नगर तो मुझे इंद्रपुरी से भी बढ़कर दिखाई देता है। मातली बोले, पार्थ, पूर्व काल में ये नगर हमारे देवराज के ही अधिकार में था। फिर निवात कवचों ने आकर देवताओं को यहाँ से निकाल दिया। उन्होंने अत्यंत तीव्र तपस्या करके पितामह ब्रह्मा जी को प्रसन्न किया और उनसे अपने रहने के लिए यही नगर मांग लिया। साथ ही यह भी मांगा कि हमें युद्ध में देवताओं से भय न हो। तब इंद्र ने भगवान ब्रह्मा जी से इस प्रकार निवेदन किया, प्रभु, अपने और हमारे हित के लिए आप ही इन दानवों का अंत कीजिए। भरतनंदन, उनके ऐसा कहने पर भगवान ब्रह्मा ने कहा, शत्रु दमन देवराज, इसमें देव का यही विधान है कि तुम्हें दूसरा शरीर धारण करके इन दानवों का अंत करें। अर्जुन, तुम ही इंद्र के दूसरे स्वरूप हो। इन देवताओं के वध के लिए ही इंद्र ने तुम्हें दिव्यास्त्र प्रदान किए हैं। आज जो ये दानव तुम्हारे हाथों मारे गए हैं, इन्हें देवता नहीं मार सकते थे। भारत, समय के फेर से ही तुम इनका विनाश करने के लिए यहाँ आ पहुंचे और तुमने जैसे देव का विधान था उसके अनुसार इनका संहार कर डाला। पुरुषोत्तम देवराज इंद्र ने इन दानवों के विनाश के उद्देश्य से ही तुम्हें परम उत्तम अस्त्र बल की प्राप्ति कराई है। महाराज, इस प्रकार उन दानवों का संहार करके नगर में शांति स्थापित करने के पश्चात मैं मातली के साथ पुनः उस देवलोक को लौट आया। नमस्कार, मैं Abha Sharma Jawas. यदि आपको मेरा ये प्रयत्न सराहनीय लगा हो तो मुझे सब्सक्राइब करके प्रोत्साहित करें।